नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे pf अकाउंट में जो पैसा जमा होता है वो पैसा दो पार्ट में जमा होता है, एक है pf फंड और दूसरा है पेंशन फंड। अब pf फंड का ये जो पैसा है, इस पैसे को हम जॉब करते हुए एडवांस क्लेम के जरिए निकाल सकते हैं, लेकिन पेंशन फंड का जो पैसा होता है उस पैसे को निकालने के लिए हमें अपनी जॉब से रिजाइन देना पड़ता है। लेकिन जॉब से रिजाइन देने के बाद पेंशन फंड का पैसा निकालने के लिए हमें अपने pf अकाउंट में DATE OF EXIT को अपडेट करना पड़ता है और pf अकाउंट में DATE OF EXIT UPDATE होने के बाद हम form 10C सबमिट करके पेंशन फंड का पैसा निकाल सकते हैं। लेकिन कुछ pf मेंबर्स के साथ ऐसा होता है कि वो अपने pf अकाउंट में DATE OF EXIT को अपडेट करने के बाद जब पेंशन फंड का पैसा निकालने के लिए online क्लेम करते हैं तब उन्हें form 10C का ऑप्शन नहीं मिलता है और इसके बारे में मुझे काफ़ी सारे pf मेंबर्स के कमेंट मिले हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताऊंगा कि pf अकाउंट में DATE OF EXIT UPDATE होने के बाद भी form 10C का ऑप्शन क्यों नहीं मिलता है। तो आज के इस वीडियो में इस प्रॉब्लम के बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। दोस्तों, pf अकाउंट में DATE OF EXIT UPDATE होने के बाद भी pf क्लेम करते समय form 10C का ऑप्शन क्यों नहीं आता है, इसके पीछे सिर्फ और सिर्फ एक ही कारण है और वो कारण यह है कि अगर आप अपनी पहली जॉब छोड़ने के तुरंत बाद अपनी दूसरी जॉब ज्वाइन कर लेते हैं तो इस कारण के चलते आपको pf क्लेम करते समय form 10C का ऑप्शन नहीं मिलेगा। तो अब पहली जॉब छोड़ने के तुरंत बाद दूसरी जॉब ज्वाइन करने के कारण pf क्लेम करते समय form 10C का ऑप्शन क्यों नहीं आता है, इसके पीछे epfo का एक नियम है और इस नियम को आप बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि अगर आप इस नियम को समझ लेते हैं तो आपको इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन समझ में आ जाएगा। तो epfo का वो नियम ये है कि अगर कोई pf मेंबर अपनी पहली कंपनी से जॉब छोड़कर अपनी दूसरी कंपनी में जॉब ज्वाइन करता है, तब ऐसी कंडीशन में वो pf मेंबर्स अपनी पहली कंपनी जहां से उसने रिजाइन दिया है उस कंपनी के pf अकाउंट में DATE OF EXIT को अपडेट करने के बाद भी उस कंपनी के pf अकाउंट से फुल एंड फाइनल क्लेम नहीं कर पाएगा। यानी कि वो pf मेंबर्स अपनी पहली कंपनी के pf अकाउंट से फॉर्म 19 और form 10C सबमिट नहीं कर पाएगा, क्योंकि pf अकाउंट में ऐसा होता है कि अगर आपने दो कंपनियों में जॉब की है तो आपके एक यूएन नंबर के साथ में उन दोनों कंपनियों के pf अकाउंट लिंक हो जाते हैं। और जब बात आती है फुल एंड फाइनल क्लेम करने की, तब अगर एक यूएन नंबर के साथ में एक से ज़्यादा pf अकाउंट लिंक होते हैं तब फुल एंड फाइनल क्लेम सबसे लास्ट वाली कंपनी के pf अकाउंट से ही हो सकता है। यानी कि अगर आपने एक कंपनी से रिजाइन दिया है और दूसरी कंपनी में जॉब ज्वाइन कर लिए तब आप फुल एंड फाइनल क्लेम दूसरी कंपनी के pf अकाउंट से ही कर सकते हैं और आपके पहली कंपनी के pf अकाउंट में जो भी पैसा जमा है उस पूरे पैसे को आपको अपनी दूसरी कंपनी के pf अकाउंट में ट्रांसफर करना पड़ेगा। इस पूरी बात को अगर एक लाइन में समझा जाए तो अगर आप अपने pf अकाउंट में DATE OF EXIT को अपडेट करने के बाद में फुल एंड फाइनल क्लेम करने जाएंगे और सर्विस सिलेक्ट वाले ऑप्शन के जरिए अपनी पुरानी कंपनी के pf अकाउंट को सिलेक्ट करेंगे, तब आपको form 10c का ऑप्शन दिखाई नहीं देगा। आपको सिर्फ एडवांस क्लेम यानी कि फॉर्म 31 का ऑप्शन ही दिखाई देगा। तो आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। उम्मीद करता हूं दोस्तों आज के इस वीडियो के जरिए फुल एंड फाइनल क्लेम करते समय form 10c का ऑप्शन क्यों नहीं आता है, इस प्रॉब्लम के सॉल्यूशन को मैं आपको डिटेल में समझा पाया हूं। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी।